Hello friends, welcome to focus study. आज है 16 जून 2020 और आज हम डिस्कस करेंगे 16 जून का द हिंदू न्यूज़पेपर। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जब भी सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following country is not member of Indian Ocean Commission. Indian Ocean Commission जो साउथ ईस्ट एशिया के इंडियन ओशियन कंट्रीज़ का एक ग्रुप है, इनमें से कौन सी कंट्री इस कमीशन की मेंबर नहीं है? A France, B Madagascar, C Comoros और डी चाइना। तो इसका सही आंसर है डी चाइना। चाइना को ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है इंडियन ओशन कमीशन में, अभी ये चाइना मेंबर नहीं है। और इंडिया भी रिसेंटली मार्च महीने में, मार्च, मार्च 2020 में ऑब्जर्वर बना है इंडियन ओशन कमीशन का। ये बेसिकली पांच कंट्रीज़ का ग्रुप है और जिसमें कंट्रीज़ हैं कोमोरोस, मेडागास्कर, फ्रांस, मॉरिशस और सेशल्स। फ्रांस की geographic location Indian Ocean region नहीं है, लेकिन फ्रांस की टेरिटरी है रीयूनियन आइलैंड, जो मेडागास्कर के जस्ट नियर बाई है, इंडियन ओशन रीजन में स्थित है रीयूनियन आइलैंड, और इस कारण से फ्रांस इस इंडियन ओशन कमीशन का मेंबर है। तो ये पांच कंट्री जो इंडियन ओशन कमीशन की मेंबर हैं वो हैं फ्रांस, मेडागास्कर, कोमोरोस, मॉरिशस और सेशल्स। इंडिया अभी रिसेंटली ऑब्जर्वर बना है इस कमीशन का। सेकंड क्वेश्चन है, India is to post its naval liaisoning officers at which location. Navy के लाइजनिंग ऑफिसर्स को इंडिया दो लोकेशंस पे पोस्ट करने वाला है। ये जो दो लोकेशन है वो कौन सी लोकेशन है? मेडागास्कर, अबू धाबी, ये दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यही ये दोनों लोकेशन मेडागास्कर और अबू धाबी है, इसलिए करेक्ट आंसर है इसका सी, बोथ। तो स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़पेपर। आज की फर्स्ट न्यूज़ है, two Indian high commission staff abducted and released by Pakistan. तो दो इंडियन नेशनल्स जो इंडिया की एम्बेसी जो पाकिस्तान में है वहाँ पर एज ए ड्राइवर काम करते थे, उन दो ड्राइवर को पाकिस्तान की लोकल पुलिस के द्वारा एबडक्ट किया गया पहले और फिर बाद में रिलीज़ किया गया after India register its strong protest. तो ये जो पूरा इंसिडेंट है इसमें दो ड्राइवर थे जो हाई कमीशन ऑफ इंडिया में पाकिस्तान में काम करते थे, वो उनके अचानक मिसिंग हो जाने के कारण ये जो पूरा इंसिडेंट है वो इंडियन एम्बेसी के सामने आया और ऐसा उनके द्वारा माना गया कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज ने इनको एबडक्ट किया है। और इंडिया ने उसके बाद चार्ज डी अफेयर, जो पाकिस्तानी चार्ज डी अफेयर थे उनको कॉल किया और उनसे पूछताछ की। उसके बाद शाम के टाइम इन दोनों ड्राइवर्स को रिलीज़ किया गया। और तो दोनों ड्राइवर के रिलीज के बाद एविडेंस ऑफ इंजरी और फिजिकल असॉल्ट देखने को मिले दोनों ड्राइवर की बॉडी पर। और पाकिस्तान की अथॉरिटी के अकॉर्डिंग ये दोनों driver hit and run case में इन्वॉल्व थे और कुछ फेक करेंसी के सर्कुलेशन में इन्वॉल्व थे। तो किसी बहाने से पाकिस्तान ने इन दोनों ड्राइवर को असॉल्ट किया। अब ऐसा क्यों किया गया पाकिस्तान के द्वारा? और ये जो पूरा मैटर है ये इंडियन एम्बेसी ने पिछले कुछ दिनों में दो पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स को, दो पाकिस्तानी एम्प्लॉयज़ थे जो पाकिस्तान मिशन इंडिया में काम कर रहे थे, वो दोनों एस्पियोनेज के केसेस में इन्वॉल्व पाए गए और जासूसी करते हुए दिखे। उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने दोनों पाकिस्तानी एम्प्लॉयज़ जो जासूसी में पकड़े गए थे उन दोनों को तुरंत कंट्री से निकल जाने के लिए बोला, एक तरह से एक्सपेल कर दिया गया और 24 घंटे में they were asked to leave India within 24 hours. तो ये जो इंसिडेंट है ये करीब दो हफ्ते पहले की बात है जब दो एम्प्लॉयज़ पाकिस्तानी हाई कमीशन के एस्पियोनेज के केस में इन्वॉल्व पाए गए थे। तो उसके बाद पाकिस्तान बड़ा परेशान था और किसी ना किसी बहाने से इंडियन एम्प्लॉयज़ जो पाकिस्तानी एम्बेसी में काम कर रहे थे उनको टॉर्चर करने की कोशिश कर रहा था। अगर हम इंडिया या अगर किसी भी देश की बात करें और किसी भी देश के जो एम्प्लॉयज़ हैं दूसरी कंट्री में जाके काम करते हैं तो उनके लिए स्पेशल वर्ल्ड लेवल पे एक इम्यूनिटी के लिए कन्वेंशन साइन किया गया है और वो कन्वेंशन है Vienna convention on diplomatic relation 1961 और कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ 1992। तो ये दो कन्वेंशन हैं जिनके बेसिस पर किसी भी डिप्लोमेट या किसी कंट्री की एम्बेसी के जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको इम्यूनिटी प्राप्त होती हैं। तो ये दो कन्वेंशन इंपॉर्टेंट है, Vienna convention on diplomatic relations 1961 and code of conduct of 1992। 12 day complete lockdown in Chennai as cases spike. Chennai Tamil Nadu में केसेस बहुत बढ़ने के कारण अब दोबारा से लॉकडाउन 12 दिन का कंप्लीट लॉकडाउन लगा दिया गया है, जिससे केसेस में केसेस को कंट्रोल किया जा सके। तो चेन्नई में ये जो लॉकडाउन है वो फिर से लगा दिया गया है। Nepal move on altering map is unilateral, talks difficult now. तो अभी नेपाल ने अपने लोअर हाउस में जो कंट्री, अपनी कंट्री का दोबारा से एक नया मैप पास करवाया और इस मैप के थ्रू नेपाल की तरफ से काला पानी रीजन को अपनी बाउंड्री में मिलाने की एक यूनिलेटरल जो एक्शन है वो लिया गया। तो ये जो मूव है इसके बाद इंडिया और नेपाल के बीच का जो बातचीत का एक वे आउट था ये बहुत डिफिकल्ट बन गया है, ऐसा ऑफिसर्स का मानना है। Nepal prime minister KP Sharma Oli's move to bring a constitutional amendment that changes Nepal's map to include territory in India has prejudice any future discussion. तो फ्यूचर डिस्कशन अब थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएंगे।
बिकॉज नेपाल ने ये बिना इंडिया से बातचीत के और अपनी तरफ से यूनिलैटरल डिसीजन लिया है। ये जो पूरा मामला है ये कालापानी रीजन को है, को लेके है। इसमें तीन अलग-अलग रीजन्स डिवाइडेड हैं। लिपुलेख पास इसी रीजन में है, कालापानी रीजन इस रीजन में स्थित है और तीसरा जो रीजन है वो है लिम्पिया धुरी, लिम्पिया धुरा। तो ये तीन रीजन इंपॉर्टेंट है। कालापानी रीजन में लिपुलेख, कालापानी और लिम्पिया धुरा। कालापानी रीजन इंडिया, नेपाल और चाइना के ट्राइलेटरल जंक्शन में स्थित है। इस तरह से नेपाल स्थित है, तो यहाँ पर जो ट्राइलेटरल जंक्शन बन रहा है, यहाँ पर तीन, ये जो रीजन है कालापानी रीजन है और लिपुलेख पास भी इसी रीजन से जाता है और लिम्पिया धुरा भी इसी रीजन में है। तो इस रीजन की जो बाउंड्री है, इंडिया और नेपाल की जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो 1816 में, 1816 में सगौली ट्रीटी के बेसिस पे बनाई गई थी और इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग काला, काली रिवर जो कालापानी रीजन से ओरिजिनेट होती है वो काली रिवर इंडिया और पाकिस्तान, इंडिया और नेपाल की बाउंड्री का काम करेगी। अब इस रिवर का जो ओरिजिन है वो डिस्प्यूटेड है, जिसके कारण से कालापानी डिस्प्यूट बना हुआ है। अब इस पर्टिकुलर जो ट्रीटी है सगौली ट्रीटी, उसमें क्या कहा गया है? उसमें कहा गया है कि जो कालापानी रिवर है वो इंडिया और नेपाल की बाउंड्री का काम करेगी। अब इस तरह से कालापानी रिवर फ्लो करती है। तो कालापानी रिवर की जो बाकी बाउंड्री है वो तो बहुत ही क्लियर है, बिकॉज इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग जो ईस्ट का पार्ट है कालापानी रिवर के वो नेपाल का पार्ट होगा और जो वेस्ट का पार्ट है वो इंडिया का पार्ट होगा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम आती है अपर रीचेज में, कालापानी रिवर के ओरिजिन में। कालापानी रिवर का जो ओरिजिन है वो दो माने जाते हैं, एक ईस्टर्न साइड में, एक वेस्टर्न साइड में। तो ईस्टर्न साइड में नेपाल का मानना है कि उस जो एक्चुअल रिवर है वो वेस्टर्न साइड वाला ओरिजिन लिए हुए है, यानी कि नेपाल का मानता है कि ये वाला जो ओरिजिन है वो एक्चुअल ओरिजिन है कालापानी रिवर का, इस कारण से ये जो पूरा रीजन है ये नेपाल की बाउंड्री में आता है। लेकिन इंडिया का मानना है कि इधर वाली जो रिवर है, यानी कि इधर वाला ओरिजिन जो ईस्टर्न साइड में है वो ओरिजिनल ओरिजिन है कालापानी रिवर का, इसलिए ये पूरा एरिया इंडिया की बाउंड्री में आता है और इसी डिस्प्यूट के कारण ये जो पूरा मामला है वो चल रहा है। नेपाल की पार्लियामेंट ने यूनिलेटरली वेस्टर्न साइड वाले कालापानी के ओरिजिन को ओरिजिनल मानते हुए अपनी टेरिटरी में ये पूरा एरिया ले लिया है, जिसमें लिपुलेख पास भी है जो इंडिया 1962 से एडमिनिस्टर कर रहा है। 1962 इंडिया चाइना वॉर के बाद आईटीबीपी के द्वारा ये पर्टिकुलर जो पास है वो एडमिनिस्टर किया जा रहा है और हिस्टोरिकली इंडिया ही इस पूरे रीजन को एडमिनिस्टर करता रहा है। उत्तराखंड जो इंडिया का एक स्टेट है, उत्तरा उत्तराखंड की बाउंड्री में ये कालापानी रीजन आता है। तो अब नेपाल के द्वारा ये जो कदम उठाया गया है उसके बाद जो इंडिया और नेपाल के बहुत ही सिविलाइज्ड और एंशिएंट रिलेशंस थे, उस उसके बावजूद भी जो इस पर्टिकुलर मैटर पे टॉक्स होने वाली हैं वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो गई हैं, क्योंकि नेपाल ने यूनिलेटरली ये जो डिसीजन है वो लिया है और केपी शर्मा ओली गवर्नमेंट के द्वारा ये डिसीजन लिया गया है। वायरस ट्रैकर में यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ केसेस बताए गए हैं। पिछले 24 घंटे में इंडिया में 9,982 केसेस इंक्रीज हुए हैं, तीन सौ चौरानवे डेथ हुई है। और इसके साथ ही जिन कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, पर डे के केसेस जो इंक्रीज़ हो रहे हैं, उनमें पहले नंबर पे है ब्राज़ील, दूसरे नंबर पे है यूएसए और तीसरे नंबर पे है India. Between June 8 to June 14 India recorded more than 75,000 new cases, यानी कि केवल एक हफ्ते में पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा नए केसेस आने के बाद इंडिया थर्ड फास्टेस्ट जो नेशंस हैं इंक्रीज़ होने वाले उनमें पहुंच गया है और इसमें इस लिस्ट में थर्ड हाईएस्ट कंट्री बन गया है। पहले नंबर पे है ब्राज़ील, दूसरे पे यूएसए और तीसरे नंबर पे है इंडिया। कल के दिन में इंडिया में टेस्टिंग जो है काफ़ी कम हुई थी, आ, लेकिन इसके बावजूद जो नंबर ऑफ नए केसेस हैं वो 9,900 से ज़्यादा मिले हैं। तो कोविड नाइन्टीन के जो केसेस हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं, जो एक वरिंग ट्रेंड हो सकता है। India China military commanders hold talks, तो इंडिया और चाइना के बीच जो निगोशिएशंस चल रही हैं उसमें कमांडर्स, मिलिट्री कमांडर्स के बीच गालवान एरिया में जो ईस्टर्न लद्दाख में है वहाँ पर बातचीत हुई और उनका जो मेन फोकस था to de escalation at patrolling point 14 and 17 A. तो दो पर्टिकुलर लोकेशंस पे यहाँ पर बात चल रही है गालवान वैली, रिवर वैली के पास इंडिया और चाइना के बॉर्डर्स में वेस्टर्न ईस्टर्न लद्दाख में और आ, सिक्किम में, इन दो लोकेशंस पे इंडिया और चाइना के बीच फेज ऑफ देख, देखा गया था। ईस्टर्न लद्दाख में तीन लोकेशन है, गालवान पहला हो गया गालवान रिवर वैली, दूसरा है पेगोंग सो लेक और तीसरा है धेनचेक, और जो फोर्थ लोकेशन है वो है सिक्किम में नाकुला पास। तो इन चार लोकेशंस पे जो फेस ऑफ है वो देखा गया है। इंडिया और चाइना के बीच का जो बॉर्डर है वो कितने सेगमेंट्स में डिवाइडेड है, कितने सेक्टर्स में डिवाइडेड है और इसमें सबसे बड़ा सेक्टर कौन सा है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। काफ़ी बार हम लोग रिवाइज कर चुके हैं। तो जितने भी सेक्टर डिवाइडेड है इंडिया और चाइना का बॉर्डर, जो ईस्टर्न साइड में ये पूरा बॉर्डर है, इसको कितने सेक्टर्स में डिवाइड किया गया है और इसमें सबसे बड़ा सेक्टर कौन सा है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। तो अब नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है पेज नंबर 4 पे, scientist ask to study tremors around blow out well in Assam. Assam में अब एक ऑयल इंडिया लिमिटेड की जो ऑयल वेल है वहाँ पर काफ़ी भीषण आग लगी थी, जिसके कारण दो तीन लोगों की जान भी चली गई थी और ये आग है लगातार बढ़ती ही जा रही है। North East Institute of Science and Technology जो C S I C S I R council of scientific and industrial research के अंतर्गत काम करता है, उस आ, उसके द्वारा अब इस पर्टिकुलर इंसिडेंट को स्टडी किया जा रहा है और जो भी ट्रेमर्स हैं जो उस एरिया में लोकल्स के द्वारा रिपोर्ट किए गए उसके बारे में स्टडी किया जा रहा है। इस आग लगने के बाद जो इस रीजन के लोकल्स हैं उन्होंने रिपोर्ट किया था कि उनके घरों में दरारें पड़ गई हैं और उनको थोड़ा सा अर्थक्वेक की तरह ट्रेमर भी फील हुआ, यानी कि उनको लगा कि भूकंप के झटके आ रहे हैं। तो इस पूरे इंसिडेंट को North East Institute of Science and Technology C S I R के जो अंतर्गत काम करता है वो स्टडी करेगा, उसके रिलेटेड क्या लिंक हो सकता है इन ट्रेमर्स का और नेचुरल गैस वेल में जो आग लगी है उसके बीच का, वो स्टडी किया जाएगा। जो भी ट्रेमर्स हैं, this tremors started ever since June nine, that is yet to be doused. अभी तक जो आग है वो ख़त्म नहीं हुई है और वो लगातार बढ़ती जा रही है और एक तरह से बहुत ही स्पीड में जो ऑयल वेल से नेचुरल गैस है वो निकलती है और नेचुरल नेचुरल गैस के ब्लो आउट के कारण जो फायर है वो बहुत ही तेज बढ़ रही है। The well and pillars of some of the houses reportedly developed cracks due to shock wave. अब ब्लो आउट की कंडीशन यहाँ पर बनी है। जो ब्लो आउट की कंडीशन है ये एक uncontrol escape of natural gas या क्रूड ऑयल को बोला जाता है। अब अगर आ, किसी पर्टिकुलर ऑयल वेल से जो ऑयल निकलने की का फिनोमेना है या फिर गैस निकलने की जो रफ्तार है, जो स्पीड है, वो बहुत ही ज़्यादा हो, वो उसको कंट्रोल किया जाना मुश्किल हो, तो ऐसी कंडीशन को, ऐसे फिनोमेना को ब्लो आउट कहते हैं और यही पर्टिकुलर फिनोमेना अभी देखने को मिला। The sieving is similar to volcano eruption. तो वॉल्केनिक इरप्शन की तरह ये जो गैस है वो इतनी तेज़ निकल रही है कि इसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता। तो एक तरह से ये वॉल्केनिक इरप्शन की तरह इसको माना जा रहा है। और इसके बाद जो ट्रेमर्स हैं, जो भूकंप के झटके हैं, वो भी फील किए जा रहे हैं लोकल एरिया में। ये जो वेल है ये ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा सुपरवाइज की जाती है, लेकिन ऑयल वेल इंडिया ने इसको आउटसोर्स किया था बागजान वेल को, जो तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट असम में ये ऑयल है जिसका नाम है Baghjan. Baghjan well adjoins the Maguri Motapung wetland. इसके बगल में मागोरी मोटापंग वेटलैंड भी था जो करीब एक किलोमीटर की दूरी पर है एक नेशनल पार्क के, और ये नेशनल पार्क है डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। अब इतने करीब है नेशनल पार्क के, जो इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ है और एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये जो पर्टिकुलर इंसिडेंट है ये एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। जो वेल का नाम है बागजान वेल, आ, ये ecologically fragile Dibru Saikhowa national park के बहुत पास है और इसके पास एक वेटलैंड भी है जिसका नाम है मागोरी मोटापंग, मागोरी मोटापंग वेटलैंड। तो ये तीन पॉइंट यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं, Baghjan river well, Maguri Motapung wetland और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क।
Next news है NDMA team to visit Raigad district tomorrow. Raigad district Maharashtra में एनडीएमए की टीम के द्वारा विजिट किया जाना है, बिकॉज ये जो सिक्स मेंबर की टीम है ये डैमेज जो भी रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में हुए हैं साइक्लोन निसर्ग के द्वारा, वो चेक करने के लिए एनडीएमए टीम जाएगी। अब यहाँ पर हमारे लिए दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, एक साइक्लोन निसर्ग और दूसरा एनडीएमए। साइक्लोन निसर्ग अभी रिसेंटली आया था और ये वेस्टर्न कोस्ट पे आया साइक्लोन है। साइक्लोन निसर्ग अरेबियन सी में ओरिजिनेट हुआ था और इसने महाराष्ट्र में लैंडफॉल किया था और महाराष्ट्र के कुछ डिस्ट्रिक्ट में काफ़ी लॉस देखा गया है इस साइक्लोन के कारण, और इसी लॉस को एक्सेस करने एसेस करने एनडीएमए की टीम जाएगी। अब एनडीए के बारे में थोड़ी सी जो डिटेल है वो देख लेते हैं। NDMA national disaster management authority है, ये एक एपेक्स बॉडी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिजास्टर रिलेटेड मैटर्स को डील करती है, with a mandate to lay down policies for disaster management. अब यहाँ पर एनडीएमए, एनडीएमए को स्टैब्लिश किया गया था डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के द्वारा। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 दिसंबर 2005 में इनेक्ट किया गया और उसके बाद नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को स्टैब्लिश किया गया। अब चूंकि ये एक्ट के थ्रू स्टैब्लिश की गई अथॉरिटी है इसलिए ये एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है और एनडीएमए इज रिस्पॉन्सिबल। अब मेन काम क्या है एनडीएमए के? NDMA is responsible from framing policies, laying down guidelines and best practices for coordinating with state disaster management authority for holistic and distributed approach for disaster management. In case of any disaster, तो disaster related policies किस तरह की लानी चाहिए सो that disaster को अच्छे से मैनेज किया जा सके। तो पॉलिसीज फ्रेम करने की जो गाइडलाइंस हैं वो एनडीएमए बनाता है। इसके अलावा डिजास्टर के लिए क्या-क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए, क्या-क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस अडॉप्ट की जानी चाहिए स्टेट गवर्नमेंट को, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को, और in case of any disaster NDMA और स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ आपस में किस तरह से अपना कोऑर्डिनेशन एस्टेब्लिश करें उसको भी एनडीएमए देखता है। और डिजास्टर के केस में जो भी डिस्ट्रीब्यूटेड अप्रोच होनी चाहिए, जो भी कॉम्प्रहेंसिव और होलिस्टिक वे में एक अप्रोच होनी चाहिए, वो सारी गाइडलाइंस एनडीएमए के द्वारा बनाई जाती हैं। इसको एस्टेब्लिश किया गया था 2005 में और इस पर्टिकुलर एजेंसी के हेड कौन है? हेड है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। ये इंपॉर्टेंट है, एनडीएमए के head prime minister of India होते हैं। तो इस समय एनडीएमए के हेड हैं executive head Narendra Modi, prime minister of India. और एनडीएमए के अगर हम मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग देखें तो ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत काम करता है? एनडीएमए होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत अपना काम करता है। तो इसकी मिनिस्ट्री है होम मिनिस्ट्री, लेकिन इसके हेड होम मिनिस्टर नहीं है, एनडीएमए के हेड होते हैं prime minister of the country.
अब नेक्स्ट न्यूज़ है पेज नंबर एट पे, आई थिंक ये है आपकी next news, amid pandemic traditional art of Taal Mandale goes digital. तो यहाँ पर एक कल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा आर्टिकल दिया गया है और यहाँ पर जो पर्टिकुलर आर्ट डिस्कस की गई है वो है ताल मडे, मडेल, ताल मडाले। ये एक ट्रेडिशनल आर्ट है ताल मडाले, जो यक्षगान थिएटर का एक पार्ट माना जाता है। अब यक्षगान का हमने आर्टिकल पहले भी न्यूज़पेपर में पढ़े हैं। यक्षगान एक डांस ड्रामा या थिएटर है जो कर्नाटका रीजन में बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट और फेमस है और कर्नाटका में यक्षगान को प्रैक्टिस किया जाता है। और यक्षगान का ही एक पार्ट है ताल मडाले, जिसकी बात यहाँ पर एज ए ट्रेडिशनल आर्ट की गई है। तो लॉकडाउन के कारण ताल मडाले ऑनलाइन कराया जा रहा है और इसी बात को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। अगर हम ताल मडाले के बारे में देखेंगे तो it is an ancient form of performance, dialogue और डिबेट परफॉर्मेंस। तो ये डायलॉग परफॉर्मेंस है या फिर डिबेट परफॉर्मेंस है और जो मेनली कर्नाटका और केरला के कुछ डिस्ट्रिक्ट में परफॉर्म किया जाता है। करावली और वलनाड, मलनाड डिस्ट्रिक्ट जो रीजन है, कला, करावली और मलनाड रीजन कर्नाटका में और केरला में ये परफॉर्म किया जाता है। The plot and content of conversation is drawn from popular mythology, mythological जो रामायण महाभारत माइथोलॉजी है उनसे रिलेटेड जो डिबेट और डिस्कशन है वो किए जाते हैं। But performance mainly consist of an impromptu debate between character involving sarcasm, puns, philosophy, position and humour. तो इसमें जो डिबेट होता है वो इम्प्रॉम्प्टू होता है, वो एक तरह से किसी भी टॉपिक को लेकर उस पर डिबेट और डिस्कशन किया जाता है कैरेक्टर्स के बीच। Main plot is sung from the same oral text use for Yakshagana of dance and drama. तो यक्षगान के जो ओरल कंटेस्ट होते हैं, कौन ओरल टेक्स्ट होते हैं, उन्हीं को लेके इसमें डिस्कशन किया जाता है। तो इसका बहुत ही डीप रिलेशन है यक्षगान से। यक्षगान का एक पार्ट माना जा सकता है ताल मडाले को। Performance claim that this was more intellectual rendition of dance during monsoon season. तो मानसून सीजन में ये किया जाता है, उस यक्षगान से ज़्यादा इंटेलेक्चुअल माना जाता है। The art form is popular in Uttar Kannada, Dakshina Kannada, Udupi and Shimoga district of Karnataka and Kasaragod district of Kerala, जो कि नॉर्थ केरला में है। It is derived form of Yakshagana, a classical dance और music form of art of the same region. तो यक्षगान का एक पार्ट है ये ताल मडाले, ये एंशिएंट आर्ट फॉर्म है। और यक्षगान और इसमें अगर हम डिफरेंस देखें तो यक्षगान में मेनली डांसेस परफॉर्म किए जाते हैं, कॉस्ट्यूम पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है और जो स्टेज के कन्वेंशंस होते हैं उन पे बहुत ज़्यादा फोकस होता है। लेकिन ताल मडाले में कॉस्ट्यूम पे फोकस नहीं होता है, डांस पे फोकस नहीं होता है और जो स्टेज के अलग-अलग कन्वेंशन होते हैं उन पे फोकस नहीं होता है। इसका मेन फोकस होता है ओरेटर पे और ओरेटर क्या डिबेट या डिस्कशन कर रहा है उस पे ज़्यादा फोकस दिया जाता है। इसलिए ओरेटरी स्किल को फोकस में लेके ये चलता है।
इसमें जो सीनियर ओरेटर होता है उसको बोला जाता है अर्ध, अर्थधारी, अर्थधारी, सीनियर ओरेटर अर्थधारी। तो ताल मडाले वेरिएंट है यक्षगान का, ये इंपॉर्टेंट है ताल मडाले, जो कर्नाटक, केरला और कर्नाटका में परफॉर्म की जाती है। India China nuclear arsenal grow. अब इंडिया और चाइना और वर्ल्ड ओवर जो कंट्रीज़ के द्वारा न्यूक्लियर अपने स्टॉक को बढ़ाया जा रहा है उसके बारे में स्वीडन बेस्ड एक थिंक टैंक जिसका नाम है Stockholm International Peace Research Institute, उसने अपनी रिपोर्ट दी है। Stockholm International Peace Research Institute के according all nations that have nuclear weapons continue to modernise their nuclear arsenal while India and China is increased their nuclear warhead in last one year. यहाँ पर चाइना के बारे में अगर इस रिपोर्ट में बात करें तो रिपोर्ट बताती है कि चाइना का जो भी न्यूक्लियर आर्सेनल है that has gone up from 290 warhead in 2019 to 320 in 2020। तो 290 से 320 न्यूक्लियर वॉरहेड चाइना ने एक साल में 2019 से 2020 में बना लिया, while India has went up from 130 to 140 in 2019 to 150 in 2020। तो इंडिया ने तो काफ़ी कम इंक्रीज़ किया है, लेकिन चाइना ने बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ किया है। अगर इंडिया और अगर हम केवल पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान ने भी थोड़ा बहुत इंक्रीज़ किया है 150, 160 से 160 in 2020। Both China and Pakistan continue to have larger nuclear arsenal than India. तो इस रिपोर्ट के मुताबिक चाइना और पाकिस्तान दोनों ही कंट्री के पास इंडिया से ज़्यादा न्यूक्लियर वॉरहेड हैं, यानी कि जो न्यूक्लियर स्टॉक है, न्यूक्लियर आर्सेनल का स्टॉक है, वो चाइना के पास भी ज़्यादा है और पाकिस्तान के पास भी ज़्यादा है इंडिया से। Nuclear arsenal of nuclear armed state other than USA and Russia were considerably smaller. अगर हम पूरे वर्ल्ड को लेकर टोटल न्यूक्लियर स्टॉक देखें तो यूएसए और रसिया के स्टॉक के मुकाबले किसी कंट्री के बीच तो बहुत ही कम है, यानी यूएसए और रसिया के पास जो स्टॉक है वो कहीं ज़्यादा है, बाकी कंट्रीज़ का मिला के भी यूएसए और रसिया के बराबर में तो बिल्कुल आ ही नहीं सकता। और ऐसा माना जाता है कि यूएसए और रसिया के जो स्टॉक पाइल हैं न्यूक्लियर रिलेटेड वो 90% से भी ज़्यादा हैं वर्ल्ड के टोटल न्यूक्लियर वॉरहेड के कंबाइंड वॉल्यूम से। तो 90% न्यूक्लियर वॉरहेड या न्यूक्लियर आर्सेनल केवल दो कंट्रीज के पास है, वो कंट्री है यूएसए और रसिया। और इस रिपोर्ट में भी इस बात को एक्सेप्ट किया गया है। अब कुछ पॉइंट ऑफ कंसर्न बताए गए हैं इस रिपोर्ट में। वो पॉइंट ऑफ कंसर्न है कि जो भी न्यूक्लियर स्टॉक हैं एज ऑफ now countries के पास वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, यानी कंट्रीज़ के पास कितने न्यूक्लियर स्टॉक हैं बिल्कुल इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है। जो भी नॉन न्यूक्लियर आर्म स्टेट है ऑफिशियली एंड अनऑफिशियली, और ये जो नॉन न्यूक्लियर आर्म स्टेट हैं वर्ल्ड में वो है USA, Russia, United Kingdom, France, China, India, Pakistan, Israel और नॉर्थ कोरिया। एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। यूएसए, Russia, United Kingdom, France, China, India, Pakistan, Israel और नॉर्थ कोरिया। तो ये नौ कंट्रीज़ हैं जो officially and unofficially nuclear material रखती हैं और इन सारी कंट्रीज़ के पास टोटल 2020 में जो न्यूक्लियर वेपन है वो है 13,400 और अगर हम 2019 के मुकाबले देखें तो 2019 में थे 13,865, तो 13,865 से कम होके 13,400 2020 में हो गए, यानी कि कुछ न्यूक्लियर स्टॉक कम हुआ है। और ये कम क्यों हुआ है? बिकॉज यूएसए और रसिया अपने पुराने जो न्यूक्लियर स्टॉक है उसको ख़त्म करके उसको मॉडर्नाइज कर रहे हैं। तो यूएसए और रसिया की मॉडर्नाइजेशन मॉडर्नाइजेशन प्रोसेस जो हो रही है न्यूक्लियर स्टॉक को लेकर, उसके कारण ये कमी देखने को मिली है, अदरवाइज कोई कमी नहीं है न्यूक्लियर वॉरहेड की, न्यूक्लियर आर्सेनल की वर्ल्ड में। तो this was largely due to dismantlement of old nuclear weapons by Russia and USA which together possess over 90% of global nuclear weapons. अगर हम ट्रांसपेरेंसी के अकॉर्डिंग देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर स्टॉक को लेकर कुछ स्टेटमेंट देते हैं, बट बहुत ही कम इन्फॉर्मेशन दोनों कंट्रीज़ के द्वारा दी गई है। तो इंडिया और पाकिस्तान की तरफ से भी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कितना कितना एक्चुअल में स्टॉक है दोनों कंट्रीज़ के के पास। इसके बाद अगर हम यूएसए को देखें तो यूएसए टाइम टाइम पे अपने स्टॉक क्लियर तरीके से बताता रहा है, लेकिन 2019 में यूएसए के एडमिनिस्ट्रेशन ने ये जो स्टॉक हैं वो डिस्क्लोज करने से मना कर दिए हैं। तो यूएसए भी इस रेस में बाहर हो गया है, वो भी अपने स्टॉक डिक्लेयर नहीं कर रहा। अगर हम यूएसए और रसिया दोनों कंट्रीज़ की बात करें तो उनके बीच एक ट्रीटी है that to reduce nuclear arsenal, और ये जो ट्रीटी है वो 2010 की new strategic arm reduction treaty है, न्यू स्टार्ट जिसको जिसको बोला जाता है। तो 2010 की ये जो ट्रीटी है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रीटी है, काफ़ी न्यूज़ में भी रहती है। 2010 की new strategic arms reduction treaty, new START treaty, लेकिन ये जो ट्रीटी है 2021 में ये एक्सपायर होने वाली है और इसको रिन्यू करने की जो प्रोसेस है वो किसी भी कंट्री यानी ना यूएसए और ना रसिया के द्वारा स्टार्ट की गई। तो ऐसा माना जा रहा है कि अगर 2021 में फरवरी के महीने में ये ट्रीटी एक्सपायर हो जाती है तो यूएसए और रसिया के द्वारा भी जो स्टॉक पाइल की इंफॉर्मेशन है वो नहीं दी जाएगी और इसके साथ ही साथ स्टॉक न्यूक्लियर स्टॉक को कम करने की जो कवायद है वो भी रोक दी जाएगी। मतलब कि इन दोनों कंट्रीज के द्वारा अब न्यूक्लियर वेपन को बढ़ाने की कोशिश की जाएगी बिकॉज 2021 के बाद ये दोनों इस ट्रीटी से लीगली बाहर हो जाने वाले हैं, ट्रीटी ही कोलैप्स होने वाली है अगर इसको रिन्यू ना किया जाए तो। न्यू स्टार्ट ट्रीटी स्टार्ट हुई थी 2020 में और आ, ये लैप्स होने वाली है 2021 फरवरी के महीने में। However discussion to extend new START treaty और negotiate a new treaty made no progress. और यूएसए का ऐसा, यूएसए ने प्रोग्रेस भी क्यों नहीं किया, uh, क्यों कोशिश नहीं कर रहा है यूएसए? बिकॉज यूएसए कह रहा है कि इस ट्रीटी के कारण रसिया और यूएसए दोनों इस ट्रीटी में बंधे हैं, दोनों अपने न्यूक्लियर वेपन नहीं बना, बढ़ा पा रहे हैं, लेकिन चाइना इस ट्रीटी में नहीं है और चाइना लगातार अपने न्यूक्लियर वेपन बढ़ाते जा रहा है। तो पहले चाइना को भी ऐसी एक ट्रीटी में आना चाहिए, तब ही यूएसए अपने जो न्यूक्लियर वेपन है वो कम करेगा। लेकिन चाइना ने बहुत ही क्लियर मना कर दिया है कि वो इस तरह की किसी ट्रीटी में इन्वॉल्व नहीं होने वाला। USA's insistence that China must join any future nuclear arm reduction talks which China has categorically ruled out. तो चाइना ने बहुत ही क्लियरली मना कर दिया है, जिसके कारण अब यूएसए भी इस ट्रीटी से बाहर निकलना चाहता है, सो that वो अपने न्यूक्लियर जो वेपन है वो बढ़ा सके। तो जो डेडलॉक है ओवर न्यू स्टार्ट ट्रीटी, और इससे पहले 1987 में जो सोवियत यूएसए के बीच एक ट्रीटी साइन की गई थी, जो ट्रीटी थी treaty on elimination of intermediate range and short term shorter range missile INF treaty in 2019, इन दोनों के कारण अब जो न्यूक्लियर वेपन से रिलेटेड होड़ है वो शुरू हो सकती है। ये जो ट्रीटी थी 1987 की यूएसए और रसिया के बीच, that suggest that era of bilateral nuclear arm control agreement between Russia and USA might to come and to an end. यानी कि ये जो दो ट्रीटी हैं ये इंपॉर्टेंट थी यूएसए और रसिया के बीच। एक तो न्यू स्टार्ट ट्रीटी जो 2010 में स्टार्ट हुई थी, 2010 की ट्रीटी है न्यू स्टार्ट ट्रीटी, एक है 1987 की ट्रीटी जो इंटरमीडिएट रेंज और शॉर्टर रेंज मिसाइल को रिड्यूस करने के लिए थी। ये दोनों ट्रीटी के जाने के बाद अब यूएसए और रसिया में दोबारा से आ, जो न्यूक्लियर वेपन्स को बनाने की होड़ है वो शुरू हो सकती है। तो इस आर्टिकल में इंडिया और चाइना और इसके अलावा वर्ल्ड के जो न्यूक्लियर आर्सेनल है उनकी जो आगे आने वाले टाइम में ग्रो ग्रोथ है उसके बारे में बताया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ है यहाँ पर वन धन योजना हेल्प्स ट्राइबल बीट ऑड। वन धन योजना प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इंडिपेंडेंस डे 2019 को नेशन वाइड लॉन्च की गई थी टू इंश्योर that one धन या फिर जो फॉरेस्ट वेल्थ है वो फॉरेस्ट ड्वेलर्स के पास ही रहे। जो लोग जंगलों में रहते हैं तो जंगलों में जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस होते हैं उनसे जंगलों में रहने वाले लोगों को फ़ायदा मिले और आ, वो लोग जो भी फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं उनमें वैल्यू एडिशन कर सके, उनको प्रोसेस कर सकें, उनको अच्छे से मार्केट कर सकें और उनको बेच के अपनी लाइवलीहुड बढ़ा सकें। तो वन धन योजना जो थी वो 2019 में 15 अगस्त को लॉन्च की गई थी नेशन वाइड और इसका टारगेट था जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं उनकी लाइवलीहुड इंक्रीज़ करना, उनको लाइवलीहुड एक तरह से मिलना और जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस हैं उनमें प्रोसेसिंग वैल्यू एडिशन की जो प्रोसेस है उनके बारे में फॉरेस्ट ड्वेलर्स की स्किल बढ़ाना।
Van Dhan Yojana is for forest dwellers, ये इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पर वर्ल्ड पेज पे न्यूज़ है, IAEA begins meet over Iran nuclear programme. 2015 में ईरान और P five plus one nations के बीच एक एग्रीमेंट साइन किया गया था, जिसमें ईरान ने एग्री किया था कि वो अपने न्यूक्लियर वेपन्स जो है उसके बनाने की जो प्रोसेस है उसको रोक देगा और जो भी न्यूक्लियर रिलेटेड काम होंगे केवल न्यूक्लियर एनर्जी के लिए होगा। लेकिन यूएसए ने जिस तरह से अपने आप को इस पूरे एग्रीमेंट से रूल्ड आउट किया है, अपने आप को इस पूरे एग्रीमेंट से निकाल लिया है, उसके बाद ईरान काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो गया। इवन यूएसए ने जो अपना कमिटमेंट किया था कि ईरान पे इकोनॉमिक सैंक्शन हटा दिए जाएंगे, वो सैंक्शंस भी नहीं हटाए गए, जिस कारण से ईरान बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है और उसने भी इस एग्रीमेंट से निकलने डिसाइड कर लिया था। अब उसके बाद ईरान ने आई आई ए की फैसिलिटीज़ को, जो ईरान के द्वारा अपने न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को, को विजिट कराया जाता है और ये दिखाया जाता है कि उसकी कंट्री में कोई न्यूक्लियर वेपन रिलेटेड काम नहीं हो रहा है, तो अपनी दो साइट पे यूनाइटेड नेशन की इस बॉडी की विजिट के लिए ईरान ने मना कर दिया। इसके बाद आई ए ई ए के द्वारा काफ़ी कंसर्न बताए जा रहे हैं कि अगर ईरान ऐसा करता है तो ये एक, आ, 2015 के इस डील के बाद सबसे बड़ा एक रोड ब्लॉक होने वाला है। तो ईरान का जो रिफ्यूज़ल है to allow access to two sites where nuclear activity may have occurred in the past, उसके बाद आई ई ए ने ईरान को बोला है कि जो साइट है वो ओपन की जाए इसके ऑफिशियल्स के लिए। अब यहाँ पर, अ, इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है I E, I A E A, International Atomic Energy Association. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है that seek to promote peaceful use of nuclear energy. ये न्यूक्लियर एनर्जी के पीसफुल यूज़ को प्रमोट करता है और किसी भी मिलिट्री पर्पज़ में न्यूक्लियर एनर्जी का यूज़ ना किया जाए इसके लिए काम करता है। तो न्यूक्लियर मिलिट्री पर्पज़ और मिलिट्री वेपन में न्यूक्लियर पावर का यूज़ नहीं किया जाना चाहिए, ये टारगेट है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का। इसको एस्टेब्लिश किया गया था as an autonomous organisation in 1957। तो 1957 में आई ए ई ए को एस्टेब्लिश किया गया था। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी 1957 में एस्टेब्लिश हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में, वियना ऑस्ट्रिया। अभी हेड हैं इसके, आ, राफेल ग्रोजी। इसके करंट मेंबर है 171 नेशंस और एस्टेब्लिशमेंट तो इसको 1957 में किया गया था, यानी कि इंडिया, आ, को आज़ादी मिली थी 1947 में और उस आज़ादी के 10 साल बाद 1957 में आई ए ई ए को एस्टेब्लिश किया गया था। तो इस तरह से भी याद किया जा सकता है आई ए ई ए का एस्टेब्लिशमेंट ईयर। बिजनेस पेज पे न्यूज़ है, pipeline tariff policy coming to raise share of gas in energy basket. अब इंडिया में जो टोटल एनर्जी बास्केट है उसमें अभी जो गैस के थ्रू एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है वो बहुत ही कम है। और अगर हम मोर प्रिसाइज हम बात करें तो जो शेयर ऑफ नेचुरल गैस है इन इंडियाज एनर्जी बास्केट वो 6.2% है, 6.2%। और टारगेट रखा गया है कि 2030 तक इसको 15% किया जाना है। तो छः परसेंट, छः परसेंट से 6.2% से 15% 2030 तक करना है। और क्यों ये किया जाना है? Because natural gas is considered more green gas, because इससे जो पॉल्यूशन की पॉसिबिलिटी होती है वो काफ़ी कम होती है। और अगर हम क्रूड ऑयल की बात करें या हम कोल की बात करें तो उन, उनसे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन जो लिक्विड गैस है, जो नेचुरल गैस है, ये बहुत ही क्लीन ऑल्टरनेटिव के रूप में देखी जाती है। That is why it is use to replace some of the polluting liquid fuel and coal with this cleaner alternative. तो 6% से 15% तक हमें इंडिया की एनर्जी बास्केट में नेचुरल गैस को लाना है और उसके लिए ये जो पाइपलाइन टैरिफ पॉलिसी है वो लाई जाने वाली है और करंटली अभी इसका ड्राफ्ट प्रिपेयर किया जा रहा है। इंडिया की ये जो पॉलिसी है, अगर हम ओवरऑल अभी की बात करें तो इंडिया में 7 डिफरेंट पाइपलाइन ऑपरेटर्स हैं करंटली और इन ऑपरेटर्स के द्वारा अलग-अलग टैरिफ अलग-अलग इंडिया के पार्ट में लगाया जाता है। New pipeline policy, pipeline tariff policy that will replace the existing practice of 7 different pipeline operators charging separate rates and customers far from a gas source paying more than those near. तो ये नॉर्मल अभी 7 ऑपरेटर के द्वारा 7 अलग-अलग रेट में अपनी जो नेचुरल गैस है वो सेल की जा रही है। इस पॉलिसी के बाद ये कोशिश की जा रही है कि एक ऑपरेटर और एक पॉलिसी के तहत सिंगल रेट में ही पूरे कंट्री को नेचुरल गैस सप्लाई की जा सके। नेचुरल गैस की जो वर्किंग है उसको और ज़्यादा रेशनलाइज किया जाएगा और पूरी कंट्री में ये जो रेट है वो कॉमन किए जाने की पॉसिबिलिटी बन सकती है। Prices of fuel uniform for customers across the country. यहाँ पर ऑयल रेगुलेटर की बात की गई है। ऑयल रेगुलेटर है पीएनजीआरबी जो बॉडी है ये ऑयल रेगुलेटर का काम करती है। इसके बारे में हम देख लेते हैं। इसका फुल फॉर्म है petroleum and natural gas regulatory board, petroleum और प्राकृतिक गैस नियामक board, petroleum and natural gas regulatory board. ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो बनाई गई थी petroleum and natural gas regulatory board act 2006 के तहत। इसका जो प्राइमरी फंक्शन है उसमें आता है regulation of refining, transportation, distribution, storage, marketing, supply and sale of petroleum product and natural gas. यानी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और नेचुरल गैस से जो भी प्रोडक्ट हैं उनकी रिफाइनिंग करना, ट्रांसपोर्टेशन करना, डिस्ट्रीब्यूशन करना, स्टोरेज करना, मार्केटिंग रिलेटेड सारी चीज़ें करना, इवन सप्लाई एंड सेल करना भी इसी बॉडी के अंतर्गत आता है, petroleum and natural gas regulatory body. यहाँ पर एक और फैक्ट, इंपॉर्टेंट फैक्ट दिया गया है।
इंडिया का पहला online gas trading platform IGX के द्वारा लॉन्च किया गया। Launch of India's maiden online gas trading platform by IGX। तो किसने लॉन्च किया है इंडिया का फर्स्ट और पहला ऑनलाइन गैस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म? तो ये लॉन्च किया गया है आईजीएक्स के द्वारा, which aimed at market driven prices and to boost consumption by improving availability. तो मार्केट ड्रिवन प्राइजेस और कंज्यूमर को एक एक्स्ट्रा बेनिफिट देने के लिए इंडिया का online gas trading platform IGX ने लॉन्च किया है। तो ये थे आज के न्यूज़ आर्टिकल्स। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। Thanks for watching.